हेलो फ्रेंड्स मेरे योग्ट्यो चैनल इंप्रोफ्यूर नॉलेज में आप सरी का स्वागत है आज मैं मसाला खिजड़ी की रेश्पी लेकर आए हूं इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही श्वादिष्ट होता है जितना स्वादिष्ट होता है उतना ही अगर आज की मेरी मसाला खिजड़ी की रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए सबसे पहले हम एक गैस पे प्रेशर कुकर रखेंगे और गैस को अन कर लेंगे कुकर गरम हो चुका है अब हम उसमें डालेंगे एक बड़ा चमच देशी घी और घी को हम अच्छे से मिल्ट होने देंगे घी गैरम हो चुका है अब हम उसमें डालेंगे फोरं तो हम यहाँ पे दो तेज परती एक दाल चिन्नी एश्टी एक बड़ी इलाची दो छोटी इलाची पांच लॉंग पांच से साथ काली मिर्च दो शुखी मिर्च और एक चमच जीरा डालेंगे और इसे एकदम श्लो फ्लेम पे भूनेंगे इससे क्या होता है थड़ी मसाले का शारा आरोमा जो है ओ घी में आ जाता है फोरन अपना ब्राउन हो चुका है हमें इसे काला नहीं होने देना है तो ध्यान रहे हम फोरन एकदम श्लो फ्लेम पे फूनेंगे तब ही सारे फ्लेवर्स जो है घी में आता है अब हम इसमें एक बड़ा प्याज फटा हुआ डाल देंगे अब हम उसमें डालेंगे अद्रक लहसुन का दरदला कुटा हुआ और इसे भी एक मिनन तक प्याज के साथ भून लेंगे तो आप जहां से देखिए प्याज लहसुन अद्रक अद्रक अपना भून चुका है इसका हलका अचा कलर ब्रावन होना चुरू हुआ है हमें ज्यादा ग्रेवी के दिल से डार्क नहीं करना है हलका ही होने देना है अब हम इस श्टेश पर डालेंगे एक आलू जिसे हमने मेडियम साइब में काट लिया है तो एक आलू हम इसे में डाल देंगे साथ में हम एक मेडियम साइज बैगन को ही काट लिया है और एक बड़ा गाजर को ही हम साथ में डाल देंगे इसे हमने मेडियम टुकड़े में काट रखा है साथ में हम कुछ दुद्धी के टुकड़े डालेंगे और इसे चला लेंगे अब हम डालेंगे फुल गोवी जिसे हमने गरम पानी से धोके छोटे-छोटे तुक्रे में काट लिया है गरम पानी से धोना पड़ता है क्योंकि गोवी में कभी-कभी छोटे-छोटे कीरे फासे रहते हैं एक पॉंकिन यानिकी इसे फीला कद्दू कहते हैं कोई कुहडा कहता है तो यह भी हम छोटा सा तुक्रा इसमें डाल देंगे साथ में हम चार हरी मिर्च को भी से काट लिये हैं उसे भी डाल देंगे और अब हम डालेंगे एक कटोरी मटर इसे हमने ताजा मटर को छील के तयार किया है तो इसे भी डाल देंगे अब सारी सब्जीयों को हम 2-3 मिनट तक अच्छे से भी में बूलेंगे भी में भूवण जाने के बाद सब्जियों का टेष् कुषालगी हो जाता है हमस्पाइट धूरेंगे मिक्स कर् लेंगे अब हम इसमें एड़ करेंगे मसाला तो इसमें हम एक चमच धनिया पॉर्डर डालेंगे एक चमच लाल मिल्च पॉर्डर तीखा आप अपने टेश्ट के कॉड़िंग अर्धिश्ट कर सकते हैं और खिच्डी है तो इसमें हल्दी भी अच्छी होनी चाहिए हल्दी डालेंगे क्योंकि खिच्डी की कलर पीला होना चाहिए और अब हम डालेंगे नमक तो नमक अपने केश्ट के अनुपसार हम डालेंगे क्योंकि यह खिचडी है तो यहां पे हम देड़ चमस नमक डाल रहे हैं अब सारे सब्जी के साथ हम मसाले को अच्छी से विक्स करके दो मिनट तक और पकाएंगे सब्जी और मसाले को हमने पका लिया है इसे गल्ले नहीं देना है अब हम इस एस्टेट पर डालेंगे चावल तो हमने एक गल्लास मंसुरी चावल को धो लिया है यहां पे आप कोई भी छोटे दाने का चावल डाल सकते हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे चावल, चावल हमें भींगाना नहीं है, चावल को हम तुरंत धोएंगे, और कुकर में डाल देंगे, आधे ग्लास दाल को हमने धोगे, आधे घंडे पहले भींगो दिया था, ये तूवर की दाल है, तो इसे भी हम साथ में डाल देंगे, और हम पानी के साथ ही डालेंगे, क अब हम सारे शामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे चावल डाल हमने सब्दी के साथ अच्छे से मिक्स कर रिया है तो हमने इसी glass से एक glass चावल लिया था इसी glass से नापके हम इसमें पानी डालेंगे तो यहां पर हम एक glass दो glass और एक glass में हमने दाल भींगोया था याने कि टोटल यहां पर हम तीन glass पाने यूज किये हैं अब हम खिच्डी को mix कर देंगे और इसे धक्कन लगा लेंगे तो अब हम धक्कन लगा लेंगे और तेज फ्लेम पे हम इसे एक भीशिल आने तक पकाएंगे बाद के पंदरा मिनट हम स्लो फ्लेम पे पकाएंगे भीशिल आने के बाद हमने दस मिनट तक खिजरी को एकदम स्लो फ्लेम पे पका लिया है अब हम गैस के flame को off कर लेंगे और प्रेसर को अपने आप निकलने देंगे कुकर से प्रेसर निकल चुका है अब हम प्रेसर कुकर को open करेंगे तो हम भककर को ऐसे खोल लेंगे आप ध्यान से देखिए कितनी बढ़िया कलर, कितनी अच्छी खुसवो अपनी खिचरी तयार हो चुकी है तो यहाँ पे अगर इसको पानी की ज़रूरत पढ़े तो इसमें गरम पानी थोड़ा सा एड़ कर सकते है अगर शुकी खिचरी पसंद है तो यह परफेक्ट है तो मैं यहाँ पे एक ग्लास गरम पानी और एड़ कर रही हूँ अब हम खिचरी सर्व करने से पहले एक तरका डालेंगे तरका डालने से खिचरी का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है तो हम तरका तयार कर लेते हैं तो अब हम इसे ढखके गैस से उतार लेते हैं तरके की तयारी कर लेते हैं गैस पे हमने एक तरका पैन रख लिया है गैस को ओन कर लिया है तरका पैन गरम हो चुका है अब हम उसमें डालेंगे एक चमच देसी घी घी गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे जीडा और हम आधा चमच हींग डालेंगे इसे अच्छे से हम तरकने देंगे घी के साथ जीरा अपना चटकने लगा है अब हम इस स्टेज पर डालेंगे कड़ी पत्ता और इसे भी अच्छे से भून लेंगे कड़ी पत्ता का फ्लिवर आपको पसंद है तो डालिए नहीं तो जीरा और हींग से भी तरका दे सकते हैं तो अब ध्यान से देखिए जीरा, कड़ी, पत्ता अच्छे से ब्राउन हो चुका है अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे अब हम खिचरी के तरफ चलते हैं तो खिचरी का धकन हम अटा लेंगे और इसे फैलाते हुए तक्ये को डालेंगे और हम तुरंद कभर करके दो मिनट तक छोड़ देंगे फिर हम इसे सर्व करेंगे दो मिनट हो चुके हैं अब हम खिचरी सर्व करेंगे बहुत ही अच्छी खुसबू आ रही है और कलर भी इसका मस्त है अब हम इसे सर्व करेंगे इतनी बढ़ियां खिचरी तयार होई है अब हम खिचरी के उपर से डालेंगे थोड़ा सा घी घी के विना तो खिचरी का टेस्ट अधूरा रहता है तो यह अब अपना परफिक्ट मकर शक्रांती एसपेशल मसाला खिचरी बनकर तयार है अगर आज की मेरी ये मसाला खिचरी की रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूली धन्यवाद